Hello students, welcome to my YouTube channel. To will do, today we'll do class 9 Heron's formula chapter exercise 12.1 question number 1. As you can see the question on your display, the question read like this. A traffic signal board indicating school ahead, ठीक है, ये एक ट्रैफिक सिग्नल बोर्ड है जिसमें लिखा हुआ है कि स्कूल ए हेड, ठीक है, और वो ये इक्विलेटरल ट्रायंगल का शेप में है, ठीक है, और बोल रहा है कि उसमें हेरोन्स फार्मूला यूज़ करके उसका एरिया निकालो और उसका पेरीमीटर दे दिया है कि 180 सेंटीमीटर, ठीक है। तो क्या है जो इसमें जिस्ट क्या है कि एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है जिसका साइड ए ए ए है। हमको बताया नहीं कि इक्विलेटरल ट्रायंगल का साइड का मेजरमेंट क्या है, एक्चुअली हमको सिर्फ बोल दिया कि ए है सारा साइड को, तो ये ए भी है, ए भी है और ये भी है, लेकिन बता दिया कि पेरीमीटर इसका 180 डिग्री है, सॉरी 180 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो हमको पता है कि कोई भी ट्रायंगल का पेरीमीटर का फॉर्मूला होता है सम ऑफ साइड्स, ठीक है। तब हम सम ऑफ साइड्स यूज़ करके उसका साइड्स निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे देखो, इस side of triangle is a centimetre, okay, then perimeter is given ना, तो सम ऑफ साइड्स होता है, तो सम ऑफ साइड्स तो तीन साइड है ना, इक्वल टू ट्रायंगल है तो तीनों सेम होगा, तो A plus A plus A equal to one eighty degree हम लिख सकते हैं, ठीक है। फिर ये A plus A plus A three A हो जाएगा equal to one eighty degree, A equal to one eighty by three equal to sixty, यानी कि हमको पता चल गया कि इक्वल टू ट्रायंगल जो ये वाला है इसका सारा साइड सिक्सटी, सिक्सटी और सिक्सटी है। उसका तुमको पता है हेरोन्स फॉर्मूला कैसे अप्लाई करना है। अगर तीनों साइड दिया हुआ है तो तुम किसी को भी ए बी सी ले लो, और यहाँ पे तो तीनों का तीनों सिक्सटी है तो तुम किसी को भी ए बी सी ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने फिर सेमी, सेमी पेरीमीटर निकालना है, तो यहाँ पे एक स्टेप तुम खुद लिख लेना, S equal to A plus B plus C by two, उसके बाद A sixty plus sixty plus sixty by two, यानी कि one eighty by two equal to ninety होगा, ठीक है। यानी कि सेमी पेरीमीटर कितना आ गया, one eighty by two, that is इसको कटेगा तो नाइन्टी। ये स्टेप तुम इसके बीच में डाल देना, ठीक है। नाइन्टी आ गया। अभी हमको पता है area, area of triangle Heron's formula से क्या होता है formula, root over S, S minus A, S minus B, S minus C, ठीक है। बस पुट करना है तुमको यहाँ पे। अगर तुम यहाँ पे पुट करो तो यहाँ पे देखो क्या होता है, ninety, ninety minus sixty, ninety minus sixty, ninety minus sixty, ठीक है। यानी कि ये नाइन्टी यहाँ पे रह जाएगा, ninety minus sixty, thirty, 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 ठीक है। तो इसको देखो पैसे पेयर में बनाना है। हमको पहले बताया था कि इस सारा को एक साथ मल्टीप्लाई मत करना, अदरवाइज बहुत डिफिकल्टी होगा, बहुत बड़ा नंबर आ जाएगा, फिर एलसीएम खोजने में तुमको प्रॉब्लम होगा, ठीक है। तो क्या करेगा देखो, इंडिविजुअली ब्रेक करेगा। देखो यहाँ पे थर्टी, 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 तीन थर्टी तो ऑलरेडी है, तो इसको मत छुओ। हम देखो नाइन्टी को अगर ब्रेक करें तो हम सोचेगा थर्टी के बिहेव में कैसे ब्रेक कर सकते हैं, तो हम नाइन्टी को थ्री इंटू थर्टी लिख सकते हैं ना, तो हम नाइन्टी को थ्री इंटू थर्टी लिख दिया, बाकी थर्टी, थर्टी, थर्टी। अभी देखो थर्टी का पेयर बन गया, दो, दो थर्टी का, ये थर्टी, थर्टी, तो एक थर्टी बाहर आ जाएगा, या तो ये थर्टी स्क्वायर और ये दोनों का थर्टी स्क्वायर, तो ये जो स्क्वायर है वो स्क्वायर काट के बाहर आ जाएगा, तो थर्टी, दो थर्टी बाहर आ जाएगा और एक रूट ओवर थ्री में रह जाएगा, तो थर्टी इंटू थर्टी क्या होता है, नाइन हंड्रेड रूट थ्री, जो इसका रिक्वायर्ड आंसर होगा। Hope you have understood. Will do the next video in the next. Thank you.